एक से लेकर 31 अक्टूबर तक ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस मंथ के रूप में मनाया जाता है। ब्रेस्ट कैंसर कितना घातक हो सकता है, इनके प्रति लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए कई तरह के कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। उसी तर्ज पर आज किंग्सवे हॉस्पिटल में ब्रेस्ट कैंसर से जुड़ी जन जागृति पर कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। इसके साथ ही इस कार्यक्रम में ब्रेस्ट कैंसर से ठीक हुई महिलाएं भी उपस्थित थी, जिन्होंने किस तरह की सावधानियां बरतनी चाहिए इस संबंध में अपनी प्रतिक्रिया साझा की है। इस कार्यक्रम की शुरुआत दीप प्रज्वलित कर की गई। इसके बाद प्रसिद्ध योग गुरु द्वारा योग किया गया।
दुनिया भर में हर साल जो है लाखों महिलाएं ब्रेस्ट कैंसर का शिकार होती है। ये केवल क्यों होता है? क्योंकि उनमें जागरूकता नहीं होती है, ज्ञान का अभाव होता है और इसीलिए अक्टूबर महीना ये पिंक अक्टूबर के तौर पर मनाया जाता है। और इसी तर्ज पे आज किंग्सवे अस्पताल में जो है ब्रेस्ट कैंसर से जुड़े सम्मेलन का आयोजन किया गया है, शिविर का आयोजन किया है, जहाँ पर आ, बहुत ही अच्छी जानकारी जो है यहाँ दी जाएगी और ब्रेस्ट कैंसर के आ, प्रति जो है जागरूकता भी यहाँ की जाएंगी। हमारे साथ डॉक्टर्स है किंग्सवे अस्पताल के, उनसे हम जानेंगे कि क्या आज कार्यक्रम में मतलब होने वाला है, क्या बताओ।
नमस्कार, अ, मैं डॉक्टर सौरभ हूँ। मैं किंग्सवे हॉस्पिटल में मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट हूँ और कैंसर रोग विशेषज्ञ। अ, अक्टूबर महीने हर साल ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस मंथ की तरह सेलिब्रेट किया जाता है और इस महीने हम अ, आम जनता को जागरूक करते हैं कि ब्रेस्ट कैंसर महिलाओं में होने वाला सबसे कॉमन कैंसरों में से एक है। लगभग 25 से 30 परसेंट कैंसर जो महिलाओं में होता है वो ब्रेस्ट कैंसर होता है और ये अर्ली स्टेज में अगर डायग्नोसिस होता है तो ये क्यूरेबल मतलब ठीक हो जाने वाली बीमारी है। कैंसर को जल्दी डिटेक्ट करने के लिए जागरूकता होना सबसे ज़रूरी है और ये जागरूकता फैलाना इज़ अ कंटिन्यूस प्रोसेस, क्योंकि हर साल अगर हम करेंगे तो नए जनरेशन आते हैं और हम हर साल नए लोगों को जागरूक करते जाते हैं। ये जो हम आज प्रोग्राम किए हैं यहाँ पे हमने ब्रेस्ट कैंसर सर्वाइवर्स को बुलाया है, जो आपकी सोसाइटी में आपके साथ ही होंगे, लेकिन कई बार आपको पता नहीं रहता है कि ये ब्रेस्ट कैंसर सर्वाइवर हैं। आज के दिन नई ट्रीटमेंट के द्वारा ब्रेस्ट कैंसर का सर्वाइवर सब बाकी कैंसरों के मुकाबले सबसे अच्छा है। यहाँ तक कि इवन अगर स्टेज फोर में भी डायग्नोसिस होता है तो सबसे अच्छा रिजल्ट आज के दिन ब्रेस्ट कैंसर का ही देखा जाता है। नई टेक्निक जिसमें टारगेटेड थेरेपी, हार्मोनल थेरेपी और इम्यूनोथेरेपी का यूज़ करके स्टेज फोर कैंसर को भी हम काफ़ी तीन से पाँच साल या कई बार उससे ज़्यादा भी हम एवरेज ज़िंदगी दे पाते हैं। जब हम स्टेज वन, स्टेज टू या स्टेज थ्री कैंसर पेशेंट देखते हैं तो हम उन्हें ठीक कर सकते हैं और उन्हें नॉर्मल ज़िंदगी दे सकते हैं। कैंसर के, ब्रेस्ट कैंसर के ट्रीटमेंट में बेसिकली सर्जरी, कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी और कीमोथेरेपी में कन्वेंशनल जो साइटोटॉक्सिक कीमोथेरेपी के अलावा targeted therapy, hormonal therapy, immunotherapy और एडीसी, एंटीबॉडी ड्रग कॉन्जुगेट्स, ये हम इस्तेमाल करते हैं। स्टेज वन में और स्टेज टू में ज़्यादातर हम पहले सर्जरी करते हैं और बाद में कीमोथेरेपी, और जिनको रेडिएशन की ज़रूरत है उन्हें रेडियोथेरेपी देते हैं। आ, आज के दिन कई पेशेंटों को कीमोथेरेपी की ज़रूरत ना पड़े, ये जानने के लिए भी कई एडवांस टेस्ट हैं जो जेनेटिक टेस्टिंग्स हम बोलते हैं। इन जेनेटिक टेस्टिंग में हमें ये पता चलता है कि किन पेशेंटों को कीमोथेरेपी की आवश्यकता नहीं है। आ, इसके अलावा कई सारे कैंसर जिसमें से ब्रेस्ट कैंसर वार्षिक हो सकते हैं, मतलब हेरिडेटरी, जिसमें जो हाई रिस्क पॉपुलेशन है, खासकर यंग एज जिसमें जिन्हें ब्रेस्ट कैंसर हो रहा है, ट्रिपल नेगेटिव ब्रेस्ट कैंसर है, या फिर जिनके फैमिली में दो या दो से ज़्यादा लोगों को ब्रेस्ट और ओवेरियन कैंसर हुए हैं, उन सभी पेशेंटों को हम जेनेटिक टेस्टिंग के लिए समझाते हैं। अगर जेनेटिक टेस्टिंग में उनके म्यूटेशंस पॉजिटिव आते हैं तो फैमिली मेम्बर्स के जेनेटिक टेस्टिंग करके उन्हें हम पहले से बता सकते हैं कि आपको कैंसर होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा है।
जिस तरह से हम देख रहे हैं कि कैंसर का जो है मतलब प्रमाण जो है भारत में अभी बढ़ रहा है, तो क्या बताना चाहोगे यूथ स्पेशली हम देखते हैं कि यूथ इसमें बहुत ज़्यादा मतलब सर्वाइव हो रहा है। ब्रेस्ट कैंसर में हम देख रहे हैं कि बहुत सी यूथ जो है उन्हें भी गुजरना पड़ रहा है, तो क्या एक बताना चाहोगे किस तरह से मतलब अ, उन्होंने प्रिकॉशंस लेनी चाहिए, क्या-क्या करना चाहिए?
Breast cancer basically total number of breast cancer patients बढ़ रहे हैं। इंडस्ट्रियलाइजेशन के साथ uh, शहरी एरिया में ब्रेस्ट कैंसर ज़्यादा देखा जाता है। uh, इसमें कई सारे फैक्टर्स होते हैं, उसमें से uh, हमारे डाइटरी हैबिट्स भी बहुत प्ले करते हैं। उसके अलावा लेट मैरिज, इसके साथ लेट बच्चा होना, ब्रेस्ट फीडिंग ना करना, ये सब कारण कंट्रीब्यूट करते हैं, जिसके कारण ब्रेस्ट कैंसर पहले के मुकाबले हमें ज़्यादा दिखते हैं। ब्रेस्ट कैंसर के लिए हमें स्क्रीनिंग टेस्ट कराना चाहिए। जिनमें फैमिली हिस्ट्री है उन्हें हम अलग स्क्रीनिंग मतलब अर्ली एज से स्क्रीनिंग चालू करते हैं, जैसे 25 साल की उम्र से, और जहां ब्रेस्ट कैंसर फैमिली हिस्ट्री में नहीं है तो हम वहाँ पे उन्हें 40 साल के बाद से दो साल में एक बार और 50 साल के बाद सालाना मेमोग्राफी के लिए एडवाइस करते हैं। यहाँ पे हम मेमोग्राफी स्क्रीनिंग के लिए कैंप भी लगाए हैं, जहाँ पे हम कूपन भी दे रहे हैं, जहाँ वो फ्री मेमोग्राफी करा सकते हैं जो एलिजिबल पेशेंट्स हैं।
बिल्कुल अ, कैंसर वैसे भी कैंसर का नाम लेते ही मतलब लोग घबरा जाते हैं, चाहे वो कौन सा भी कैंसर हो। महिलाओं को आप क्या बताना चाहोगे अगर वो कैंसर से गुजर रहे, ब्रेस्ट कैंसर के इससे गुजर रहे हैं, तो किस तरह से मतलब ना घबराते हुए किस तरह से ट्रीटमेंट को वो ये करें, क्या बताना चाहोगे?
हाँ, सो मैं डॉक्टर मोना राय, अ, मैं किंग्सवे हॉस्पिटल में pain and palliative care consultant हूँ और मैं प्राइमरीली ऑन्कोलॉजी टीम के साथ काम करती हूँ। सो कैंसर केयर के मैं उस स्पेक्ट्रम पे हूँ जहाँ पे अनफॉर्चुनेटली कैंसर एडवांस स्टेजेस में आ जाता है। सो, उस समय बड़ा मन को तकलीफ़ होती है कि काश ये पेशेंट अर्ली डिटेक्शन कर लेती या अर्ली अर्ली आ जाती या अर्ली स्क्रीनिंग हो जाती तो देन यू नो सर्वाइवल के चांसेस काफ़ी सिग्निफिकेंटली uh, बढ़ जाते हैं। तो बट नॉनदलेस ऐसा लगता है कि ठीक है, अगर कैंसर डायग्नोज हो भी गया तो सबसे पहला मेरा रिक्वेस्ट सब लोगों से ये है कि प्रॉपर कंसल्टेंट के पास जाएं, कंसल्टेंट से बात करें। बहुत बार क्या होता है सोसाइटी में इतने सारे मिथ्स उसके बारे में हैं या इतनी सारी यू नो धारणाएं बन चुकी हैं गलत कैंसर के बारे में कि लोग वहीं डर के कि यू नो कि कीमोथेरेपी से फलाना हो जाएगा, बाल चले जाएंगे, या अड़ोसी पड़ोसी बिना साइंटिफिक बेसिस के कुछ यू नो मिसगाइड कर देते हैं कि आप मत जाइए, आप जड़ी बूटी कर लीजिए। सो वो एक बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी होती है जो वो महिलाएं लूज़ आउट कर जाती हैं फॉर देयर सर्वाइवल। एंड वही महिलाएं जब यू नो एडवांस हो जाती हैं and then they are at end stage disease, तब बड़ा दुख होता है क्योंकि ये यंग औरतें होती हैं जिनके परिवार होते हैं, छोटे बच्चे होते हैं, and then it's like too late. So उस पॉइंट पे, और मैं इतना क्लोजली उनके साथ काम करती हूँ कि ऐसा लगता है कि हर महिला को एक तो रेगुलर स्क्रीनिंग करते रहना चाहिए और अगर डायग्नोसिस हो भी जाए तो there is nothing to fear, is because science and technology इतना एडवांस हो रहा है और इतने नए मेडिसिन्स आ रहे हैं, इतना रिसर्च हो रहा है कि you know you still have a full chance at survival. सिर्फ इतना ध्यान रखें कि गुमराह ना हो, प्रॉपर सेंटर्स पे जाएं, प्रॉपर कैंसर केयर स्पेशलिस्ट के पास जाएं एंड देन ये जर्नी लें। और हम सब साथ हैं, जो oncologist doctors as a team we are all together to help you sail through this difficult times and get you through to a very healthy life. तो प्लीज़ समय से स्क्रीनिंग करवाएं, रेगुलर स्क्रीनिंग करवाएं, जो सर्वाइवर्स हैं वो मोटिवेट करें। और इसी वजह से आज ये प्रोग्राम भी हुआ है सो दैट सोसाइटी में ये अवेयरनेस जाए कि इसके बारे में डर, मिथ्स, गलत धारणाएं हम बस्ट कर सकें। सो या।
हमने देखा कि पूरे देश भर में जो है अक्टूबर महीना ये ब्रेस्ट कैंसर के अवेयरनेस के लिए माना जाता है और उसी तर्ज पर किंग्सवे अस्पताल द्वारा इस आज जो है यहाँ पे अवेयरनेस कार्यक्रम का आयोजन किया गया और उसी के तहत जो है डॉक्टर्स ने भी बताया है कि सही समय रहते सही ट्रीटमेंट करें ताकि कैंसर जो है वो क्यूरेबल है। कैमरा पर्सन अमोल के साथ क्षितिजा देशमुख, INBCN NEWS nagpur।